लाइफ में best original screen play award लेने वाले hanif kureishi, इनका स्क्रीन play जो कि आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। Welcome back to my YouTube channel world literature. आज हम hanif kureishi का play my beautiful laundrette इसको डिस्कस करने वाले हैं, जो कि फिल्म भी बनी थी इसके ऊपर, ये 1985 में आया था। लॉन्ड्रेट, लॉन्ड्रेट का मीनिंग तो हर किसी को पता होता है कि एक ऐसी प्लेस होती है जहाँ पर आप, अ, जो पे करते हैं अपने कपड़े वॉश करवाने के लिए, उसको कहते हैं लॉन्ड्रेट। तो ये my beautiful laundrette इसको क्यों कहा गया है, इस टाइटल को हम लोग डिस्कस करेंगे अपनी स्टोरी के एंड पे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी स्टोरी के करेक्टर्स को डिस्कस कर लेते हैं। करेक्टर्स में हमारे पास हैं उमर अली का करेक्टर है, हुसैन का करेक्टर है, तानिया का करेक्टर है, जोनी का करेक्टर है, नसीर का करेक्टर है और सलीम। इन करेक्टर्स को साथ-साथ हम लोग डिटेल में भी इनका एनालिसिस करेंगे ताकि हमें जो स्टोरी है वो अच्छे से समझ आ सके। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग बात करें तो मेन जो करेक्टर है इसमें उमर का करेक्टर है जो कि इंग्लैंड में पैदा हुआ था और एक यंग पाकिस्तानी ब्रिटिश मैन है। मीन्स के जब कॉलोनियल पीरियड था, कॉलोनियल पीरियड चल रहा था, उस टाइम पे ये इमिग्रेंट, अ, इमिग्रेशन के दौरान यहाँ से पाकिस्तान से मूव करके चला गया था इंग्लैंड और वहाँ पे एज अ ब्रिटिश मैन के तौर पर अपनी लाइफ को जो है वो गुजार रहा था। उसके बाद नाइनटीन एटीज़ का जो मिड है वो इसकी, इसकी सेटिंग है, साउथ लंदन की सेटिंग है। उमर के फादर का नाम है हुसैन, जो कि पाकिस्तान से मूव करके इंग्लैंड गया था और वो लेफ़्ट विंग जर्नलिस्ट था पाकिस्तान में और अब जो है वो लंदन में रह रहा है। बट वो ब्रिटेन सोसाइटी को पसंद नहीं करता जो कि हुसैन है। वो क्यों पसंद नहीं करता? क्योंकि उनकी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की वजह से, वो ऑब्वियसली कॉलोनियल पीरियड जो आया एशिया में, उस वजह से वो उनको ब्रिटिशर्स को नापसंद करता है। इसकी जो डिससेटिस्फिकेशन है वर्ल्ड के साथ, उसकी वजह से इसकी फैमिली की को ट्रेजेडी फेस करना पड़ती है। साथ ही साथ ये अल्कोहलिज्म का शिकार हो जाता है। उमर जो है फिर वो इसका केयर गिवर बन जाता है। मीन्स के अल्कोहलिज्म की वजह से इसकी फादर की जो हैबिट है अल्कोहलिक, उसकी वजह से फिर इसको जो है वो अपने घर के ब्रेड के लिए बाहर निकलना पड़ता है और काम करना पड़ता है। उसके अगर हम लोग इसका कॉन-, अ, कॉन्ट्रास्ट करें हुसैन का इसके ब्रदर नसीर के साथ, उमर का जो है पैटर्नल अंकल है यहाँ पे, वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन है और एक्टिव मेंबर है लंदन की पाकिस्तानी कम्युनिटी में। फिर क्या होता है, हुसैन जो होता है वो नसीर से कहता है कि उमर को जो है वो कोई जॉब दे दो। हुसैन इससे अपील करता है कि उसको कोई जॉब दो ताकि वो कोई काम कर सके उमर। ऑब्वियसली क्योंकि उसकी एजुकेशन तो इनकम्प्लीट रह गई है उसकी अल्कोहल की जो हैबिट है उसकी वजह से। उसके बाद उस उमर जो है वो काफ़ी देर तक कार वॉशर का जो है वो काम करता है अपने अंकल के गैराज में। देन उसको एक laundrette दे दी जाती है जिसको वो मैनेज करता है। अब laundrette को ये डेकोरेट करना चाहता है। अब डेकोरेट करने के लिए वो फर्दर क्या करता है? अब उमर जो है उसकी यहाँ पे जब वो laundrette में होता है काम कर रहा, तो वहाँ पे इसकी और जो कम्युनिटी मेंबर्स हैं पाकिस्तानी उनसे इसकी मुलाकात होती है, जिसमें तानिया है जो कि डॉटर है नसीर की, इससे मिलता है और मे बी फ्यूचर में वो ब्राइड भी बने, इस चीज़ की भी पॉसिबिलिटी है। उसके बाद वो सलीम से मिलता है। अब ये कौन है? ये एक ऐसा ड्रग ट्रैफिक रन करता है कि इसने उमर को हायर किया ताकि ये जो है ड्रग्स को एयरपोर्ट पे डिलीवर करें। अब उमर जो है वो एक दिन क्या होता है कि अब इसको सलीम को और इसकी वाइफ को रात को लेकर जा रहा होता है, तो क्या होता है इन पे अटैक कर देते हैं right wing extremist street punks. ये कुछ गुंडे होते हैं जो कि राइट विंग होते हैं पॉलिटिकल पार्टी से, तो वो इन पे अटैक कर देते हैं। जब अटैक करते हैं तो पता चलता है उनका जो लीडर है वो जॉनी है। अब जॉनी कौन है? जॉनी जो है वो उमर का जो चाइल्डहुड फ्रेंड है। अब उमर क्या करता है, इससे अपने जो चाइल्डहुड रिलेशनशिप्स हैं उनको री इस्टेब्लिश करने की कोशिश करता है और उनकी जो फ्रेंडशिप है वो फिर से कंटिन्यू हो जाती है। और ये उसको जॉनी को एक जॉब भी ऑफर करता है laundrette में। जॉनी उस जॉब को एक्सेप्ट कर लेता है और उसके बाद इन्होंने laundrette को डेकोरेट करना होता है। उसको डेकोरेट करने के लिए इनके पास पैसे नहीं होते, तो ये क्या करते हैं, सलीम का एक जो ड्रग्स की एक ट्रैफिक जो ट्रक था उसको ये सेल कर देते हैं और उसके जो सारे के सारे पैसे हैं उसको बिना बताए अपने laundrette पे लगा देते हैं। उमर जो है वो जॉनी से पूछता है तुम्हारा राइट विंग पास्ट, तुम कैसे राइट विंग में आए और उसका जो पास्ट था उसके बारे में। बट जॉनी उसको कह देता है कि अब तो मैं तो प्रेजेंट टाइम में तुम्हारे साथ हूँ, इसलिए वो उसको पास्ट के बारे में कुछ भी नहीं बताता। नसीर जो है वो laundrette को विजिट कर, विजिट करता है अपनी मिस्ट्रेस राकेल के साथ। तानिया का राकेल से जब सामना होता है तो वो काफ़ी इन दोनों के दरमियान झगड़ा होता है, क्योंकि अपने फादर का जब वो अफेयर देखती है तो वो काफ़ी गुस्से में आ जाती है। उमर जो है वो जब उसने ड्रिंक की होती है तो तानिया को प्रपोज़ करता है। तानिया जो है उसका प्रपोज़ल एक्सेप्ट भी कर लेती है, बट उसको कहती है कि तुम्हें बहुत ज़्यादा जो मनी है वो कलेक्ट करनी होगी ताकि हम लोग फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होकर यहाँ से बहुत दूर चले जाएं। उसके बाद सलीम जो है वो उसको जब पता चलता है उमर ने मेरा जो ड्रग का एक ट्रक है उसको सेल किया है, तो वो उसके अपने पैसों की डिमांड करता है, वो अपने साथ कुछ लोगों को भी लेके आता है। उमर का जो फिर फादर है वो जॉनी से मिलता है और जॉनी से कहता है कि तुम उमर को थोड़ा उसको समझाने की कोशिश करो कि वो अपनी एजुकेशन की तरफ आए, ना कि ये जो आजकल वो जॉब्स वगैरह कर रहा है उनकी तरफ ध्यान दे।
सलीम जो है वो भी ब्रिटिश नॉन वर्किंग जो पंक्स हैं जॉनी के गैंग में उनको नापसंद करता है और उन पर अटैक भी कर देता है। और जब उन पर अटैक करता है तो वो भी वापस इस पर अटैक कर देते हैं। फिर तानिया जब यहाँ से फ्रस्ट्रेटेड होकर यहाँ से दूर कहीं जा रही होती है तो वो जॉनी को इनवाइट करती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, बट जॉनी कहता है कि मेरा जो रिलेशनशिप है वो उमर के साथ है। तो यहाँ से आपको होमोसेक्सुअल होने का इनका पता चलता है, उमर और जॉनी के आपस में जो उनका रिलेशनशिप है वो हम होमोसेक्सुअल है। फर्दर क्या होता है, तानिया जो है वो यहाँ से कुछ कहे बगैर जो है वो चली जाती है। राकेल जो है वो बीमार पड़ जाती है, वो इस वजह से कि जो कि उस नसीर की जो वाइफ होती है उसकी कर्ज की वजह से इसको इन्फेक्शन हो जाता है राकेल को। अब सलीम जो है वो उन पंक्स पे अटैक करता है, जॉनी जाता है सलीम को बचाने की के लिए क्योंकि सलीम पे भी जो है वो अटैक हो जाता है, जो कि पंक्स हैं उस पर अटैक कर देते हैं। उस तभी जॉनी को बहुत ज़्यादा वो मारते हैं पंक्स, इसको भी उमर आ जाता है और उमर आके इसको सेव करता है जॉनी को। नसीर जो है वो विज़िट करता है फिर से हुसैन को और ये आपस में फिर म्यूचुअल डिस्कशन करते हैं किस बारे में, अपनी फेलर्स के बारे में कि इन्होंने अपनी लाइफ में जो है वो अपनी इनके जो उसकी जो डॉटर थी तानिया और उमर का जो सन था उमर, इन दोनों की अपब्रिंगिंग में इन बहुत सी कमियां रह गईं और अपने फेलर को ये लोग डिस्कस करते हैं। और अब सिर्फ उमर के फ्यूचर को लेकर ये क्यूरियस थे कि अब उसका फ्यूचर जो है वो बेटर होना चाहिए। लास्ट पे क्या होता है कि ये अपने लॉन्ड्रेट को डेकोरेट करते हैं ब्यूटीफुली और साथ ही साथ उमर और जॉनी जो है वो एक दूसरे से रोमांटिक रिलेशनशिप बनाते हैं और यहाँ पे जो है वो स्टोरी एंड हो जाती है। इस स्टोरी में एक सिंपल सी स्टोरी है बट इस स्टोरी में डीप मीनिंग्स है। सबसे पहले मीनिंग क्या है कि कॉलोनियल पीरियड के बाद लोगों की सिचुएशन क्या हो जाती है कि जो आप इमिग्रेशन करके गए भी हो दूसरे कंट्री में तब भी आपके साथ जो कॉलोनियल पीरियड के अंदर हुआ है, जो ब्रिटिशर्स ने आपके साथ किया है, आप उसको भूल नहीं सकते। आपके माइंड में जो एक कॉन्सेप्ट बन गया है उनकी वल्गरिटी का, उनकी ऑपरेशन का, वो फिर भी रहता है कि आप उनको वैसे ही समझते हो जैसे उन्होंने आपके साथ पास्ट में किया है। प्रेजेंट में वो जितना अच्छा कर लें फिर भी आप उनको अच्छा कंसीडर नहीं कर सकते। देन होमोसेक्सुअलिटी का हमें थीम नज़र आता है जो कि उमर और उसके फ्रेंड जॉनी के दरमियान था। उसके बाद पेरेंट्स फेलर हमें नज़र आती है कि वो अपब्रिंगिंग में कितने किस तरह से फेल हुए अपने उनके जो, अगर हम लोग हुसैन की बात करें तो उमर की अपब्रिंगिंग वो अच्छे से नहीं कर सका और अगर नसीर की बात कर सके तो वो तानिया की अपब्रिंगिंग जो है वो अच्छा नहीं कर सका। उसके बाद ओवरऑल एक इसमें हमें स्टोरी में काफ़ी डीप मीनिंग नज़र आते हैं। इसकी स्टोरी का अगर एनालिसिस अच्छे से किया जाए तो काफ़ी इम्प्रेसिव ये play है। सो आई होप कि आपको इसकी अच्छे से समझ आ गई होगी। और इसकी टाइटल को अगर my beautiful laundrette तो किस तरह से वो ब्यूटीफुल होता है इनके होमोसेक्सुअल रिलेशनशिप की वजह से वो ब्यूटीफुल प्लेस एक बन जाती है।
ऑब्वियसली जो प्लेस है वो ब्यूटीफुल हमेशा माइंड से बनती है, आपके वहाँ रहने से नहीं बनती। आप उसको ओवर जितना भी डेकोरेट कर लें वो आप उसको इतना अच्छा नहीं बना सकते जब तक आप उसको मेंटली आप उसको एक पीसफुल प्लेस ना समझें। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank for watching my channel.